तो अगले महीने से तीन अक्टूबर से बिग बॉस पंद्रह स्टार्ट हो रहा है, जिसके की सदस्य लिस्ट आ चुकी है कि आखिर बिग बॉस में कौन-कौन आने जा रहा है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। आप लोगों से बता देना चाहता हूं गाइज, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो पहला नाम आ रहा है आप लोगों के बीच में nia sharma का। nia sharma को आपने हाल ही में bigg boss OTT पे भी देखा होगा कि एक दिन के लिए सदस्य बनी थी nia sharma, लेकिन बिग बॉस पंद्रह में वो फिर से इंटर करने जा रही हैं और पूरे सीज़न के लिए ही। और दूसरा नाम की बात करें तो दूसरा नाम सबसे जाना माना चेहरा माने जाने वाले एक्टर Arjun Bijlani का नाम सामने आ रहा है। Arjun Bijlani की बात की जाए तो दोस्तों Arjun Bijlani को अभी हाल ही में आपने खतरों के खिलाड़ी सीजन इलेवन में देखा होगा। Arjun Bijlani एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी पॉपुलैरिटी वाकई में दुनिया की सबसे अच्छी एक्टर में गिनी जाती है, टेलीविज़न के सबसे मशहूर एक्टर में गिने जाते हैं। nia और शर्मा और Arjun Bijlani पहले इक्स में मरजावा सीजन वन में इन दोनों ने एक दूसरे के साथ में काम किया था, लेकिन बिग बॉस पंद्रह में एक दूसरे से लड़ते झगड़ते नजर आने वाले हैं हाल ही में ही। साथ ही दोस्तों दो नाम ये हो गए, तीसरा नाम और मैं आपको बता देता हूँ। तीसरा नाम आप जानते ही हैं कि मैं किसका बताने जा रहा हूँ। तीसरा नाम आ रहा है जो सलमान खान के reality show bigg boss का हिस्सा बनने जा रही हैं, Rhea Chakraborty. Rhea Chakraborty जो कि सुशांत सिंह राजपूत की गर्लफ्रेंड थी और उनको सबसे ज़्यादा घसीटा गया था, उनका नाम भी बिग बॉस पंद्रह के लिए अप्रोच किया गया है। वाकई में देखना काफ़ी दिलचस्प होगा जब बिग बॉस के अंदर Rhea Chakraborty एक बार फिर से घर वालों के साथ में फाइट करती नजर आने वाली हैं, क्योंकि अभी से ही Rhea Chakraborty काफ़ी एक्साइटेड हैं कि बिग बॉस में कैसे कैसे उनके साथ में होने जा रहा है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं मेरी वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। Thank you.